जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। हमारे देश में कई सारे नफरती चिंटू इस समय ऐसे हैं जो कि ये जानने के लिए आतुर हैं कि भैया modi जो ये 6 दिवसीय यात्रा से लौटे हैं, इस यात्रा से भारत ने आखिर क्या अचीव किया, modi जी ने आखिर क्या अचीव किया, क्या सिर्फ वाहवाही बटोरी? तो ये वीडियो उन्हीं नफरती चिंटुओं के लिए है। और यदि आप लोगों के कॉन्टैक्ट में कोई ऐसा नफरती चिंटू है तो भैया ये वीडियो उसको भेजें और बोलना कि जरा ध्यान से देखो भैया, इसको सब पता चल ही जाएगा। क्योंकि इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं उन सभी चीजों के बारे में जो कि इस विदेश दौरे से भारत को मिली है या भारत को प्राप्ति हुई है। लेकिन उसको आगे बढ़ने से पहले अमेरिका में इस समय एक बहुत बड़ा इकोनॉमिक क्रैकडाउन चल रहा है या यूं कहें इकोनॉमिक क्राइसिस चल रहा है, जिसके के ऊपर एक डिटेल्ड वीडियो मैंने अपने एक चैनल पर बनाकर डाला है। आई बटन पे आपको उसका लिंक मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, उस पर जाकर जरूर उस वीडियो को देखें। पसंद आए तो उस चैनल को सब्सक्राइब भी करें। अब अगर हम लोग बात करें इस विषय की जिसके बारे में कि ये वीडियो है, तो देखिए 3 देशों की कुल 6 दिवसीय जो इनकी यात्रा थी modi जी की, उसके बाद अब उसको कंप्लीट करके modi जी भारत लौट आए हैं। 6 दिवसीय यात्रा के दौरान उन्होंने सबसे पहले जापान के हिरोशिमा में आयोजित दुनिया की विकसित अर्थव्यवस्था वाले देशों की समूह G7 की वार्षिक समिट में भाग लिया। G7 summit की समाप्ति के बाद पीएम modi जापान से सीधे papua new guinea पहुंचे। यहां उन्होंने papua new guinea के प्रधानमंत्री जेम्स मरापे के साथ भारत प्रशांत द्वीप समूह सहयोग मतलब कि FIPIC शिखर सम्मेलन की सह अध्यक्षता भी करी। जापान और papua new guinea की यात्रा के बाद पीएम modi तीसरे चरण में australia पहुंचे। यहां उन्होंने australia प्रधानमंत्री अल्बनीज के साथ कई महत्वपूर्ण समझौतों पर हस्ताक्षर किए। इस 6 दिवसीय यात्रा के दौरान पीएम modi दुनिया के सबसे ताकतवर मुल्क अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन से लेकर रूस से जंग लड़ रहे यूक्रेन के राष्ट्रपति जेलेंस्की से भी मिले। इसके अलावा उन्होंने जापान के प्रधानमंत्री फूमियो किशिदा और australia के प्रधानमंत्री एंथनी अल्बनीज से भी मुलाकात करी। रूस यूक्रेन युद्ध और उभरती वैश्विक चुनौतियों के बीच पीएम modi का यह दौरा काफी महत्वपूर्ण माना जा रहा था। अब जरा जान लेते हैं कि इन 3 देशों की यात्रा से भारत को आखिर हासिल क्या हुआ जिससे कि नफरती चिंटुओं को उनका जवाब मिल सके। देखिए, यूक्रेन में जारी रूसी कार्रवाई को लेकर पश्चिमी देशों की ओर से लगातार दबाव बनाया जा रहा है। भारत रूस की निंदा करे, लेकिन यहां पर सबसे अहम बात यह है कि भारत रूस की निंदा से करने से लिटरली यहां पर परहेज ही कर रहा है। जापान की यात्रा के दौरान भी पीएम modi ने स्पष्ट करते हुए कहा कि भारत कभी भी किसी की सुरक्षा से गठबंधन से नहीं जुड़ा है। इसके बजाय भारत ने अपने हितों को ध्यान में रखते हुए दुनिया भर के एक जैसी विचारधारा वाले और सहयोगी देशों के साथ रिश्ते मजबूत किए हैं। पीएम modi ने कहा कि क्वाड देशों का फोकस जहां इंडो पैसिफिक रीजन में एक मुक्त, खुले, समृद्ध और समावेशी विकास पर है, दूसरी ओर SCO मध्य एशियाई रीजन के साथ भारत के जुड़ाव में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट भूमिका भी निभाता है। इन दोनों देशों के समूह में हिस्सा लेना भारत के किसी भी तरह के विरोधाभास को नहीं दिखाता है। पीएम modi का यह बयान इसलिए भी मायने रखता है क्योंकि भारत चीनी और रूसी नेतृत्व वाला समूह शंघाई सहयोग संगठन मतलब कि SCO का सदस्य है। दूसरी ओर अमेरिका, ब्रिटेन और australia के साथ क्वाड समूह में भी शामिल है। ऐसे में भारत पर सवाल उठते रहते हैं कि भारत रूस और चीन को काउंटर करने वाली रणनीति में भी शामिल होता रहता है और रूसी एवं चीनी नेतृत्व वाली बैठक में भी भारत का अपना हित सर्वोपरि रहता है।
प्रधानमंत्री narendra modi ने यह भी कहा है कि ग्लोबल साउथ के सदस्य होने के नाते भारत रचनात्मक और सकारात्मक एजेंडे के बीच ब्रिज की तरह काम करता है। जापान के प्रधानमंत्री फूमियो किशिदा के साथ द्विपक्षीय बैठक में भी पीएम मोदी ने कहा कि ग्लोबल साउथ देशों की चिंताओं और प्राथमिकताओं पर जोर देने की जरूरत है। रूस और यूक्रेन में जारी युद्ध को लेकर भी पीएम मोदी ने स्पष्ट संदेश देते हुए कहा कि मौजूदा स्थिति राजनीतिक या आर्थिक संकट नहीं बल्कि मानवीय संकट है। बातचीत और कूटनीति से ही समाधान का एकमात्र उपाय निकल सकता है। इस युद्ध को रोकने के लिए भारत जो कर सकता है वो करेगा। G7 summit के 9वें सेशन में पीएम मोदी ने चीन को स्पष्ट संदेश देते हुए कहा कि सभी देशों को संयुक्त राष्ट्र चार्टर, अंतर्राष्ट्रीय कानून और सभी देशों की संप्रभुता और क्षेत्रीय अखंडता का सम्मान करना बहुत जरूरी है। ये जरूरी है कि सभी देश यथास्थिति को बदलने के एकतरफा प्रयासों के खिलाफ अपनी आवाज को उठाएं। पीएम मोदी का यह बयान ऐसे वक्त पर आया है जब पिछले कुछ महीनों से चीन के साथ लद्दाख में तनावपूर्ण गतिरोध जारी है। पीएम मोदी के बयान के बाद क्वाड और G7 समूह ने भी चीन को लेकर सख्त टिप्पणी करी। G7 शिखर सम्मेलन में भाग लेने के लिए जापान ने भारत को गेस्ट कंट्री के तौर पर बुलाया था। यह चौथी बार था जब प्रधानमंत्री narendra modi G7 summit में हिस्सा ले रहे थे। पीएम मोदी का यह दौरा इसलिए भी अहम था क्योंकि पोखरण परमाणु परीक्षण के बाद यह पहली बार था जब कोई भारतीय प्रधानमंत्री जापान के शहर हिरोशिमा पहुंचा था। दरअसल 1976 में हुआ पोखरण परमाणु परीक्षण के बाद भारत और जापान के बीच रिश्ते बेहद खराब हो गए थे। G7 शिखर सम्मेलन में भाग लेने के बाद प्रधानमंत्री narendra modi papua new guinea पहुंचे। यहां उन्होंने papua new guinea के प्रधानमंत्री के साथ भारत प्रशांत द्वीप समूह सहयोग मतलब FIPIC शिखर सम्मेलन की सह अध्यक्षता करी। पीएम मोदी इस दौरे को इंडो पैसिफिक रीजन में चीन के बढ़ते प्रभाव का मुकाबला करने के लिए उठाए गए कूटनीतिक कदम के तौर पर देखा जा रहा है। भारत प्रशांत द्वीप समूह सहयोग FIPIC Bharat और 14 प्रशांत द्वीप देशों का एक ऐसा समूह है जहां पर कि सब लोग मिलकर काम करते हैं। FIPIC का गठन 2014 में हुआ था। इस संगठन की मदद से भारत प्रशांत द्वीपों के देशों में अपनी उपस्थिति दर्ज करवाना चाहता है ताकि चीन का मुकाबला सीधे तौर पर किया जा सके। FIPIC summit के दौरान पीएम मोदी ने कहा कि भारत बहुपक्षवाद में विश्वास रखता है और एक मुक्त, खुले और समावेशी इंडो पैसिफिक रीजन का समर्थन करता है। उन्होंने कहा कि प्रशांत द्वीप के देश भी बड़े समुद्री देश हैं, ना कि कोई छोटे देश। डेवलपमेंट पार्टनर के रूप में आपको चुनकर भारत गौरवान्वित महसूस करता है। आप एक विश्वसनीय भागीदार के रूप में भारत पर भरोसा कर सकते हैं। हम बिना किसी हिचकिचाहट से आपके साथ अपने अनुभव और क्षमताओं को साझा करने के लिए हमेशा तत्पर भी हैं और तैयार भी हैं। तीन देशों की यात्रा के अंतिम चरण में पीएम मोदी सोमवार को australia पहुंचे। यहां उन्होंने ऑस्ट्रेलियाई पीएम अल्बनीज के साथ बैठक में अगले दशक में कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप को नई ऊंचाइयों पर ले जाने की बात कही। इसके अलावा दोनों देशों ने बुधवार को माइग्रेशन पार्टनरशिप एग्रीमेंट मतलब कि migration and mobility partnership agreement पर भी हस्ताक्षर किए। इस एग्रीमेंट से भारतीय स्टूडेंट्स, एकेडमिक्स और प्रोफेशनल्स को australia में रहने, पढ़ाई करने या काम करने में सहूलियत होगी। उसी तरह की सुविधाएं ऑस्ट्रेलियाई नागरिकों को भी भारत में मिलेंगी।
दोनों देशों ने एक बार फिर से australia भारत व्यापक आर्थिक सहयोग समझौता मतलब कि CECA को जल्द से जल्द प्रभाव में लाने पर जोर दिया। दरअसल इकोनॉमिक ईयर की अगर हम बात करें या फाइनेंशियल ईयर की यदि हम बात करें 2021-22 में दोनों देशों के बीच द्विपक्षीय व्यापार लगभग 27 बिलियन डॉलर का रहा। इस समझौते के बाद दोनों देशों के बीच 2035 तक द्विपक्षीय कारोबार 45 से 50 बिलियन डॉलर तक पहुंचने की उम्मीद है। PIB की ओर से जारी बयान में पीएम मोदी ने कहा है कि आज भारत और australia के बीच माइग्रेशन पार्टनरशिप एग्रीमेंट हस्ताक्षरित हुआ है। ये हमारे लिविंग ब्रिज को और ज्यादा मजबूती देगा। दोनों देशों के बीच में बेहतर होते रिश्तों को देखते हुए हम जल्द ही ब्रिस्बेन में नया भारतीय कॉन्सुलेट खोलेंगे, जबकि australia बेंगलुरु में अपना कॉन्सुलेट खोलेगा। फिलहाल australia के पर्थ, सिडनी और मेलबर्न में भारतीय कॉन्सुलेट हैं। इसके अलावा दोनों देशों ने India Australia hydrogen task force की शर्तों को भी अंतिम रूप दिया है। यह टास्क फोर्स ग्रीन हाइड्रोजन को लेकर बन रही अवसरों के बारे में मंत्री स्तरीय डायलॉग को रिपोर्ट करेगी। ग्रीन हाइड्रोजन एक क्लीन एनर्जी सोर्स है। इसका उत्पादन नवीनीकरण ऊर्जा और लो कार्बन पावर से किया जाता है। कोयले और तेल से एनर्जी उत्पादन में जहां कई प्रकार के कार्बन अवशेष वायुमंडल में घुलते हैं, तो वहीं ग्रीन हाइड्रोजन से केवल जल वाष्प का उत्सर्जन होता है। australia में मंदिरों पर होने वाले हमलों को लेकर भी पीएम मोदी ने अल्बनीज के सामने इस बात को उठाया। उन्होंने कहा कि भारत और australia के सौहार्दपूर्ण रिश्तों को कोई भी कट्टरपंथी तत्व अपने विचारों या एक्शन से नुकसान पहुंचाए, यह हमें बिल्कुल भी स्वीकार्य नहीं है। पीएम मोदी ने कहा कि ऑस्ट्रेलियाई पीएम ने उन्हें आश्वस्त किया है कि वो ऐसे तत्वों के विरुद्ध सख्त से सख्त एक्शन लेंगे और जल्द से जल्द रिजल्ट्स भी देंगे। तो जाहिर सी बात है, यहां पर अचीव करने के लिए भारत के पास काफी कुछ था, लेकिन भारत सबसे बड़ी बात यह है कि एक ग्लोबल लीडर के तौर पर उभरता हुआ दिखाई दे रहा है और G7 जैसे समूह जो कि डेवलप्ड कंट्रीज का समूह है और भारत एक डेवलपिंग कंट्री में आता है, ऐसे समूह में बार बार भारत को बुलाया जाना और वो भी 4 बार, कम बार नहीं होता। तो ऐसे में भारत की बढ़ती हुई ताकत को दिखाने का मुझे ऐसा लगता है ये सबसे अच्छा तरीका है और पीएम मोदी इस काम को सबसे अच्छे तरीके से कर भी रहे हैं। नफरती चिंटुओं को हालांकि ये समझ में नहीं आएगा। आपका कहना है इस बारे में कमेंट करके जरूर बताएं। मेरे वीडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।